Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी cake ki recipe, जो कि है basket cake ki recipe. आज मैं आपके साथ cake के साथ साथ क्रीम की रेसिपी भी शेयर करूंगी और डिज़ाइन भी आपको कैसे बनाना है वो भी आपको मैं सिखाऊंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैंने इधर लिया है एक बाउल। बाउल में मैं डालूँगी एक कप रूम टेम्परेचर का मिल्क। दूध एकदम से गर्म नहीं होना चाहिए, ना ही ठंडा होना चाहिए, तो हमको रूम टेम्परेचर का ही मिल्क चाहिए। इसमें हम डालेंगे डेढ़ टीस्पून विनेगर। विनेगर डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा रेस्ट करने रख देंगे पाँच से दस मिनट। एक बात का आप इसमें ध्यान ज़रूर से रखिए कि दूध एकदम से गर्म नहीं होना चाहिए, ना ही ठंडा होना चाहिए, रूम टेम्परेचर में होना चाहिए। अगर गर्म दूध में आप डाल देंगे विनेगर तो वो कर्डल होना स्टार्ट हो जाएगा और छेना बन जाएगा। तो मैंने इधर लिया है एक बड़ा सा पतीला और उसमें मैं डालूँगी छः टेबलस्पून तेल। तो रिफाइंड ऑयल मैंने इधर लिया है। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँ one third cup powdered sugar और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप कोई भी एक घर में कप ले लीजिए, उसी से सारा मेज़रमेंट आप कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे कंडेंस्ड मिल्क, जो कि थ्री फोर्थ कप हम इसमें डालेंगे कंडेंस्ड मिल्क। ये होममेड कंडेंस्ड मिल्क है, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा टेक्सचर भी आया है और एकदम बाज़ार जैसा ही लग रहा है। तो मैं इसकी रेसिपी भी मेरे चैनल पे आप देख सकते हैं। आप अगर चाहें तो बाज़ार का भी ले सकते हैं। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के लिए थोड़ा सा हमको तकलीफ़ ज़रूर होगा, पर एंड में रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो दो से तीन मिनट मिक्स करने के बाद मैंने इधर एक बाउल में लिया है डेढ़ कप मैदा। डेढ़ कप मैदा में एक केजी या फिर एक केजी से थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी का cake बन जाता है, तो हम इसी हिसाब से डेढ़ कटोरी मैदा लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे चार से छः बड़े चम्मच कोको पाउडर। कोको पाउडर हम थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे, आपको जितना चॉकलेटी चाहिए आप उतना हिसाब से कोको पाउडर डाल दीजिए। उसके बाद मैंने इधर डाला है दो चम्मच इंस्टेंट कॉफ़ी। आप नेस्कैफ़े या फिर ब्रू भी डाल सकते हैं। मैंने इधर ब्रू का इस्तेमाल किया है, तो मैं इसमें दो पैकेट डाल दूँगी। उसके बाद मैंने इधर लिया है डेढ़ टीस्पून बेकिंग पाउडर और आधा टीस्पून बेकिंग सोडा। तो आप इसका मेज़रमेंट एकदम से सेम ही रखिएगा, वरना आपका cake उतना अच्छा नहीं बनेगा। तो डेढ़ टीस्पून बेकिंग पाउडर में आधा टीस्पून बेकिंग सोडा और इसको हम अच्छे से अब मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद मैं इसको अच्छे से एक बार छान लूँगी। इसके बाद मैं आप देख सकते हैं हमारा कंडेंस्ड मिल्क एकदम से अच्छे से सेट होने लगा है। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे हमारा जो हमने रखा था दूध रेस्ट करने के लिए, वही दूध को हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। दो चम्मच दूध मैंने बचा करके रखा है, अगर कम ज़्यादा होगा तो मैं इसमें डाल दूँगी।
तो इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं एकदम से ये घुल गया है कंडेंस्ड मिल्क इसमें। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे हमारा ड्राई इंग्रेडिएंट्स। आधा आधा करके हम डालेंगे, पूरा एक साथ अगर डाल देंगे तो इसमें लम्स बन जाएंगे। तो दो बार में या फिर अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो उस हिसाब से दो तीन बार में आप इसको डाल दीजिए। तो इसको अच्छे से हम मिक्स करते जाएंगे। एक बात का आप ध्यान रखिए कि आपको इसको ओवर मिक्स नहीं करना है, वरना एकदम से cake आपका हार्ड बनेगा। आप अगर ओवर मिक्स कर देंगे या फिर ज़ोर ज़ोर से मिक्स कर देंगे तो, तो आपको इसको हल्के हाथों से ही मिक्स करना है। उसके बाद मैं बाकी का भी डाल दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। इसके बाद हम इसको कट एंड फोल्ड मेथड में मिक्स करेंगे। फोल्ड करेंगे, फिर बीच से कट करेंगे, फोल्ड करेंगे, फिर बीच से कट करेंगे। हमको इसको अच्छे से मिक्स करते जाना है, लेकिन अब हमको इसको ओवर मिक्स नहीं करना है, वरना हार्ड बनेगा cake. तो इसके बाद हम इसको, आप देख सकते हैं इसका कंसिस्टेंसी एकदम से रिबन कंसिस्टेंसी का ये होना चाहिए। अब हम cake टिन को थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे ऑयल या फिर बटर से। और आपके पास अगर बटर पेपर या फिर पार्चमेंट पेपर नहीं है तो आप सिंपल पेपर ले लीजिए और उसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा करके ग्रीस कर लीजिए। ये जो पेपर है वही जो हम लिखते हैं वही पेपर है नोटबुक वाला। तो उसके ऊपर भी तेल लगा देने से ये बटर पेपर के जैसे काम करता है और एकदम से cake आपका अच्छे से निकल भी आएगा। और इसके बाद आप इसको अच्छे से ग्रीस भी कर लीजिएगा। उसके बाद हम इसको थोड़े से हाइट से डालेंगे हमारे बैटर को। आप देख सकते हैं एकदम रिबन कंसिस्टेंसी का हमारा बैटर बना है। ज़्यादा आप अगर पतला बना देंगे तो बीच से ये क्रैक हो जाएगा। जब बेक हो जाएगा cake तो बीच से ये क्रैक हो जाएगा। तो हमको इसको ज़्यादा पतला नहीं करना है। अब हम इसको दो तीन बार डैप कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी एयर बबल्स ना रहे। उसके बाद मैंने इधर रेत डाल करके प्रीहीट करने रख दिया था दस से पंद्रह मिनट एक पतीला को। उसके ऊपर मैंने एक कटोरी को उल्टा करके रख दिया है जिसके ऊपर मैं cake को रखूँगी। तो 10 से 15 मिनट हो जाने के बाद हम cake को इसके ऊपर रख देंगे। उसके बाद हम इसको ढक करके 45 मिनट्स के लिए मीडियम फ्लेम पे बेक करने के लिए छोड़ देंगे। मीडियम फ्लेम पे ही करेंगे, हाई फ्लेम पे करेंगे तो एकदम से ये जल जाएगा और लो फ्लेम पे करेंगे तो ये बहुत टाइम लगेगा, तो हमको इसको मीडियम फ्लेम पे करना है। 45 मिनट के बाद आप देख सकते हैं हमारा cake एकदम से डबल हो गया है फुल करके। और बीच में हम टूथपिक डाल करके देखेंगे, अगर बैटर चिपक के आ रहा है तो हम इसको थोड़ा और टाइम बेक करेंगे। तो मेरा ये टूथपिक एकदम से क्लीन आ रहा है, तो हमारा cake एकदम से अच्छे से बेक होकर के रेडी हो चुका है। हम cake को नीचे उतारने के बाद गीले टॉवल से इसको ढक करके रख देंगे दो से तीन घंटे के लिए, ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए।
cake रख देने से जो हार्ड हो जाता है तो गीले टॉवल से अगर आप इसको ढक करके रख देंगे तो cake का ऊपर का हिस्सा एकदम से सॉफ्ट ही रहेगा। अब हम बनाएंगे whipping cream. तो इसके लिए मैंने इधर लिया है एक बाउल और ये जो मशीन का ये हुक्स है इसको भी मैंने फ्रीज़र में सेट होने के लिए रख दिया था, ठंडा होने के लिए रख दिया था करीबन एक से दो घंटे के लिए। नीचे मैंने बर्फ़ लिया है और इधर मैंने लिया है व्हिप टॉपिंग गोल्ड। ये रिच ब्रांड का है, ये बहुत ही आसानी से कोई भी बेकरी शॉप में मिल जाएगा आपको। तो आप एक बात का ध्यान रखिए कि आपका क्रीम एकदम से जमा हुआ नहीं होना चाहिए, एकदम से लिक्विडी फॉर्म में होना चाहिए, तभी आपका क्रीम अच्छे से बनेगा। तो हम अब क्रीम को इसमें डाल देंगे। 250 एम एल मैंने क्रीम लिया है इतना cake को सजाने के लिए। तो 250 एम एल क्रीम इतना cake के लिए सफिशिएंट होगा। अब हम इसको अच्छे से बीट करेंगे। तो पहले हम एक या फिर दो स्पीड में रख के एक से दो मिनट के लिए बीट करेंगे। उसके बाद हम इसका स्पीड को बढ़ा देंगे, छः या फिर सात में रखेंगे और अच्छे से बीट करेंगे इसको। इसको बीट करने के लिए आपको करीबन सात से आठ मिनट या फिर दस मिनट आपको लग जाएंगे। आपको इसको ओवर व्हिप नहीं करना है, वरना इसका टेक्सचर बहुत ही क्लाउडी हो जाए और खाने में उतना मज़ा नहीं आएगा, वो क्रीमी टेक्सचर नहीं आएगा, एकदम से क्लाउडी टेक्सचर आएगा। तो हमारा क्रीम लगभग बन चुका है। इसमें सॉफ्ट पिक आने तक ही आपको बीट करना है। तो हमारा क्रीम बन करके रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। इसमें जो वेव आ रहा है वही क्रीम बनने का निशानी। क्रीम बनने के बाद आपको अगर थोड़े देर के बाद decoration करना है तो आप इसको फ्रीज़र में रख सकते हैं थोड़े देर के लिए, ये कुछ भी नहीं होगा, सेट ही रहेगा ये। अमूल की क्रीम में भी हम whipping cream बना सकते हैं, लेकिन वो ज़्यादा टाइम cake पर स्टे नहीं करेगा और बहुत ही जल्दी पिघल जाता है। बाउल को मैं उल्टा करके भी आपको दिखा रही हूँ, cake एकदम सेट है, एकदम से ये गिरेगा भी नहीं, तो आपको ये पता चल जाएगा कि हमारा cake का क्रीम बहुत ही अच्छे से रेडी हो चुका है। अब decoration करेंगे तो हमारा cake अच्छे से ठंडा हो जा हो गया है। ठंडा होने के बाद ही आप इसको decoration करने के लिए ले जाइए। तो आप देख सकते हैं cake हमारा बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है। इसके बाद हम cake को एक टर्निंग टेबल पर रख देंगे। टर्निंग टेबल अगर आपके पास नहीं है तो तीन कटोरी को आप उल्टा करके रख दीजिए और उसके ऊपर एक प्लेट रखने के बाद आप इसको cake को रख के इसको टर्न कर सकते हैं। तो अब मैं इसको cake को तीन लेयर में डिवाइड करूँगी। तो मैं पहले एक कट लगा दूँगी साइड से, उसके बाद मैं इसको अच्छे से काट लूँगी। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से काट लिया है। आपको ये एकदम ध्यान से करना है। आप थोड़ा सा लंबा चाकू है तो आप वही उसी से आप इसको काट लीजिए। आप देख सकते हैं अंदर से भी इसका टेक्सचर बहुत ही स्पॉन्जी बना है। तो सेकेंड लेयर भी मैं इसको काट लूँगी।
तो आप देख सकते हैं मैंने इसका सेकेंड लेयर भी काट लिया है। अब ये तीन लेयर में अच्छे से डिवाइड हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे शुगर सिरप। चीनी और पानी को अच्छे से आप घोल लीजिए और अच्छे से एक पतला सा घोल बनाने के बाद आपका शुगर सिरप रेडी है। तो ये स्टेप बहुत ही इम्पोर्टेंट है। शुगर सिरप अगर आप नहीं डालेंगे तो cake बहुत ही हार्ड बनेगा और एकदम से आपको खाने में मज़ा भी नहीं आएगा। ये सारे बेकरी वाले यही स्टेप फॉलो करते हैं। तो आप इसको अच्छे से शुगर सिरप पिलाइए cake को, और cake अच्छे से अगर शुगर सिरप पी रहा है तो आप जान जाइए कि आपका cake बहुत ही अच्छे से बेक हो चुका है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे क्रीम। क्रीम को अच्छे से हम लगाने के बाद दूसरे लेयर में भी इसी तरह से क्रीम लगाएंगे और शुगर सिरप डालेंगे। सारे लेयर पे हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। तो इसके ऊपर भी हम अच्छे से शुगर सिरप डाल देंगे और इसको भी अच्छे से क्रीम से अच्छे से इसको फिल कर लेंगे और ऊपर के लेयर पे भी हम अच्छे से शुगर सिरप डाल के इसको भी अच्छे से कर लेंगे। तीनों लेयर पे हमको सेम प्रोसेस फॉलो करना है। उसके बाद हम इसको अच्छे से क्रीम से कोट कर लेंगे। थोड़ा ज़्यादा फिनिशिंग तो नहीं दे पाती हूँ मैं, पर चलेगा, हम जो डिज़ाइन बनाएंगे उसके लिए ज़्यादा फिनिशिंग का ज़रूरत भी नहीं है। तो अब हम बनाएंगे basket डिज़ाइन। Basket डिज़ाइन बनाने के लिए हमको इस तरीके का एक नोज़ल चाहिए। तो अब अगर आप नोज़ल सेट आपके पास है तो आपको पता होगा कि ये नोज़ल्स उसमें ज़रूर से होगा। उसके बाद आप डिज़ाइन को एंजॉय कीजिए। तो हमारा cake बन कर के रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा cake बना है और इसका डिज़ाइन तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। और जो मैंने अच्छे से इसको फिनिशिंग नहीं दिया था वो भी अभी पता नहीं चल रहा है। तो thanks for watching. Please like, comment और शेयर और सब्सक्राइब किए बगैर बिल्कुल भी मत जाइएगा। सब्सक्राइब करना एब्सोल्युटली फ्री होता है, तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करके ही जाइए। फिर मिलता है एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, safe रहिए।